Welcome back to YSC ACADEMY दोस्तों, आप सब लोगों की जो भी फोर्थ एंड सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनकी फाइनल DATESHEET आ चुकी है। तो DATESHEET आपको कैसे डाउनलोड करनी है उसके लिए आपको एक वेबसाइट ओपन करनी है exam dot du dot A C dot in. तो जब आप ये वेबसाइट ओपन करते हैं तो इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा। इसका डायरेक्ट लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जब इस तरीके का इंटरफेस आएगा तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा DATESHEET, आपको इस पर क्लिक करना है। Then फिर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर final DATESHEET of semester mode May and June. तो मई और जून में जो आपके एग्जाम्स होने वाले हैं सेमेस्टर 2, सेमेस्टर 4, सेमेस्टर 6, तो आप DATESHEET यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है DATESHEET। तो मैं यहाँ पे एक DATESHEET आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये आपकी फाइनल DATESHEET है। इससे पहले टेंटेटिव आई थी तो उस पर भी मैंने वीडियो बनाया था, उसमें भी आपके एग्जाम्स 11 मई से स्टार्ट थे। अब ये फाइनल DATESHEET आई है तो इसमें भी ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है। ये भी एग्जाम्स आपके 11 मई से ही स्टार्ट हैं। तो पहला एग्ज़ाम आपका 11 मई को है। इसी तरीके से 11 मई के बाद फिर 13 मई को है। तो आप इस तरीके से DATESHEET को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अदर कोर्सेज़ की भी अगर आप देखेंगे तो उसकी भी DATESHEET आपको दिख जाएगी। तो आप अपने कोर्स के हिसाब से DATESHEET को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो ये ऊपर लिखा हुआ है ना, ये वाली DATESHEET उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने एडमिशन 2019 और 2020 में लिया था। उसके बाद नीचे आप यहाँ आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये DATESHEET उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने एडमिशन 2015, 16, 17 और 18 में लिया था और वो, अ, अपने सेकंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम देना चाहते हैं जिसमें उनकी बैक आई थी, फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम देना चाहते हैं या फिर सिक्स सेमेस्टर का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो उसकी DATESHEET भी वो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं भी ये भी ओपन करके दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से ये DATESHEET आपके सामने है। हम्म। उसके बाद टाइम ऑफ एग्ज़ाम्स के हम देखें तो यहाँ पे टाइम ऑफ, अ, एग्ज़ाम आपको दिया हुआ है कमेंसमेंट, तो वो है 3 बजे से 6:30 बजे तक। तो वैसे तो आपको ये टाइम ठीक है जो दिया हुआ है, आपको आपके एडमिट कार्ड को फॉलो करना है। एडमिट कार्ड कब आएगा? आपके एग्ज़ाम से एक हफ्ते पहले एडमिट कार्ड आता है। जैसे एडमिट कार्ड आएगा उसके ऊपर भी वीडियो मैं आपको बना के दिखा दूंगा और कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो आप DATESHEET ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए और अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी में लग जाइए। इसके अलावा आपका कोई डाउट है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Bye bye and wish you all the best.